सच्रीकाल जी बरसाद दा मौसम हुए ते हैजे दी शिकायत होना ते आमी गल है जे किसे नू हैजे दे कारण बार बार उल्टिया आंदिया है उन्हों नमक ते निम्बू दा रस पलाओ ते जे ओ फिर भी ठीक नहीं हुँदा ते अद्दा निम्बू कटके उन्हों गरम करके उदे ते चीनी पाके उन्हों चटाओ उदेनल हैजे दी तकलीफ तो काफी अराम मिलता है वैसे हैजे दे मरीज नू नमक दे विच प्याई दा रस मिलाके हर केंटे बाद देओ या फिर प्याई दे रस विच पुदीने दा रस मिलाके हर केंटे बाद देओ उदेनल हैजे तो काफी बचा हुदा है हैजे तो बचन लेई सब तो वदिया नुसका है के लसन नू छिलके उदिया तूरिया कार दे जगा जगा ते सिट देओ क्योंके इदेनल जडे हैजे नू पैदा करनवले किटानू है उँ मर जानगे ते हैजा हुई नू जे कर हैजे दे कारण किसे नू दस ते उल्टियां आ रही है उनू चुथाई कब करे ले दा रस उन्हाई पानी मिला के अपने स्वाद अनुसार नमक मिला के बार बार पिलाओ इदेनल हैजे दी तकलीफ तो काफी अराम हिंदा अगर है जे दे मरीज नू हर अदे केंटे बाद पुदीने दा रस पिलाया जाए उदेनल भी उनू बड़ा फाइदा मिलदा है जे दे मरीज नू एक गलास पानीच पँच गराम फिटकरी मेला के या फिर एक गलास पानीच एक लॉंग बालो जदो अद्धा पानी रह जाए ओ मरीजनों पिला दियो उदेनाल दस ते उल्टियां दोनों ठीक हो जांगे वैसे कारदी सफाई दाता हमेशा ही ख्याल रखना चाहिदा है पर बरसात तांदे दिना विच खास ख्याल रखना चाहिदा है बार दा खाना नी खाना चाहिदा आजड़े कटे होई फल फरूट बार मिल दे या ओनी खाने चाहिदे खाना खाओ पर जरा हलका खाओ ताके है जेदी शिकायत होई